हेलो एवरीवन, मैं प्रेम शर्मा एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel easy English with Prince sir में। लास्ट क्लास में हम लोगों ने सीबीएसई का 10th क्लास का इंग्लिश का सैम्पल पेपर देखा था। आज हम सोशल के सीबीएसई सैम्पल पेपर को देखेंगे। चलिए फ़िलहाल आज हम इसको शुरू करते हैं। तो जो चीज़ वहाँ पर थी वैसे ही इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर भी हैं कि जो क्वेश्चन पेपर है वो 90 मिनट्स का है कि 90 मिनट्स में मिलेंगी क्वेश्चन करने के लिए, और क्वेश्चन का जो मार्क्स है वो 40 मार्क्स का पेपर है ये। और जो पेपर है वो चार सेक्शन में डिवाइड है। सेक्शन ए में आपको 24 क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें से 20 क्वेश्चंस आपको करने हैं, और सेक्शन बी में आपको 22 क्वेश्चंस मिलेंगे जिसमें से आपको 18 क्वेश्चन करने हैं। ऐसे ही सेक्शन सी में 12 क्वेश्चन मिलेंगे जिनमें से आपको 10 क्वेश्चन करने हैं, और ये जो मिलेंगे वो केस बेस्ड होंगे 12 क्वेश्चन जिसमें 10 करने हैं। इट मीन्स पाँच पाँच क्वेश्चन की दो केस स्टडी मिलेंगी आपको। और जो पेपर सेक्शन डी है उसमें मैप्स हैं, map based questions, attempt both the questions, और दोनों ही क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। All questions are equal marks, सभी क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के हैं। अब आप यहाँ पे भी देखिए, ये टू मार्क टू मार्क का मैप, सॉरी दो मैप पे क्वेश्चन है, यहाँ टेन है, यहाँ एटीन या ट्वेंटी, तो एटीन और टू ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर्टी और टेन फिफ्टी। यहाँ भी जो पेपर के क्वेश्चन बन रहे हैं वो फिफ्टी मार्क्स के बन रहे हैं, पर जो आंसर्स हैं या जो भी नंबर आगे बनते हैं वो समझ नहीं आ रहा है किस हिसाब से पचास मार्क का करते जा रहे हैं। बाकी मेरे हिसाब से ये होगा कि कुछ क्वेश्चंस के नंबर कम किए जाएं कि ये क्वेश्चन इतने मार्क्स का, ये क्वेश्चन इतने मार्क का, या क्वेश्चन पूरा पांच क्वेश्चन चार मार्क के हैं, जो भी होगा वो तो ये लोग बताएंगे कि कैसे बेस्ड पे होगा। फ़िलहाल जो मेरे हिसाब से है वो यही है। और बेटा जो नंबर मार्किंग स्कीम है जो आपने एमएस भेजी हुई है सीबीएसई ने, उस एमएस में आपको केवल और केवल आंसर्स दिए जा रहे हैं, ना कि ये बताया जा रहा है कि नंबर कितने क्वेश्चन के कितने नंबर हैं, कितने क्वेश्चन के कितने नंबर नहीं हैं। और फिलहाल तो अभी तक जो रिपोर्ट मेरे सामने है उसके हिसाब से यही है। अब हम पेपर को थोड़ा डीपली एनालाइज करते हैं, बताते हैं कि पेपर कैसा पैटर्न है, कितना सिंपल है, कितना है टफ है। तो सेक्शन ए सेक्शन ए में आपके ट्वेंटी फोर क्वेश्चन हैं, ठीक। हो सकता है मैं, क्योंकि सोशल का पेपर है और सोशल के पेपर में आपको आंसर भी बता दूं हाल की हाल, तो ऐसा भी आपको शायद देखने को मिल सकता है आज। बाकी section A, attempt any twenty out of twenty four questions, total twenty four question है जिसमें से आपको बीस क्वेश्चन मार्क करने हैं। तो who among the following was the founder, पहला क्वेश्चन यही है और वो भी एमसीक्यू बेस्ड है। मैक्सिमम क्वेश्चन में एमसीक्यू बेस्ड है और पहला क्वेश्चन भी आप देखेंगे, अभी आंसर्स भी पढ़कर बताएंगे। पहले आप यह देख लीजिए कि देखिए जितने भी क्वेश्चन हैं आपको एमसीक्यू से दिखाई पड़ रहे हैं। तो यहाँ तो कोई भी मेरे हिसाब से ऐसा कोई मेजर चेंजेस नहीं है लास्ट ईयर के कंपेरेटिवली। लास्ट ईयर भी ऐसा ही पेपर कुछ था, सेवेंटी परसेंट को एम सी क्यूज ही थे और वो मैंने बताया भी था लास्ट ईयर बच्चों को। बाकी इसे देखिए, अब पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं एक बार और अंदाज़ा लगाते हैं कि पेपर टफ है या फिर इजी। तो who among the following was the founder of Young Europe underground secret society in Vienna? तो कौन था बेटा? गिज़ेपे मैज़िनी। अगर मेरे हिसाब से आप लोग पेपर को डीपली पढ़ते हैं तो ऐसा नहीं होगा कि आपका कोई भी क्वेश्चन छूटे या फिर आपको लगे कि पेपर डिफ़िकल्ट है। पेपर पैटर्न बहुत ही इजी है और जो गिज़ेपे मैज़िनी है उसका आ, उसका जो संबंध है या जो उसका रिलेशन है वो फर्स्ट चैप्टर से है और आप फर्स्ट चैप्टर में गिज़ेपे मैज़िनी को पढ़ लेंगे फ्रेंच रिवॉल्यूशन वाले में। Which of the following was the result of the act of union 1707? तो इसमें भी कोई आंसर ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं, आंसर भी हो जाएगा unification of the kingdom of Great Britain. ठीक है बेटा, तो मेरे हिसाब से पेपर तो पैटर्न अभी स्टार्टिंग तो स्टार्टिंग तो उसकी अच्छी हुई है। बाकी जॉन वेलन के बारे में मैंने चैप्टर में है, तो अगर आप लोगों ने offline कोचिंग मेरी ज्वाइन नहीं की वहाँ कर सकते हैं, मैं सारे क्वेश्चंस को वैसे कराऊंगा वहाँ पे भी। और बाकी इस चीज़ की तो आपको गारंटी मिल ही जाती है कि आपको एटी परसेंट का पेपर तो मेरे नोट से होता ही है। बाकी इस बार ये आप कह सकते हो कि वैसे तो नाइन्टी परसेंट होता है, लेकिन इस बार ये कह सकते हो हो सकता है कि एम सी क्यूज़ बाहर एक आध दो आ जाएँ, लेकिन मेरे हिसाब से मेरा पूरा पेपर फंस सकता है। तो अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। बाकी देखते हैं हम आगे। तो आगे जी देखिए, आगे आप देखिए एग्रीकल्चर से क्वेश्चन है। पहले आपने देखा था हिस्ट्री से था, दूसरा भी आपको शायद हिस्ट्री हिस्ट्री से दिखाई पड़ेगा। तीसरा जॉलिवन है, आप पॉलिटिक्स से है, ठीक है। पांचवा चौथा क्वेश्चन देखिए आप, which of the following countries were involve in the three wars with Prussia and ended with the victory of unification of Germany. ये यूनिफिकेशन जर्मनी फ्रेंच रिवॉल्यूशन से है। तो फर्स्ट चैप्टर ही है वैसे हिस्ट्री का। Identify the ideology under the under which people demanded freedom of markets in early nineteen century in Europe. तो नेशनल इन यूरोप में ही है। अभी तक जो चैप्टर है नेशनल इन यूरोप बहुत है, और मेरे हिसाब से जो चैप्टर दो टफ चैप्टर हैं उसमें से एक चैप्टर यही है नेशनलिज नेशनलिज्म इन यूरोप। अगर आपको इससे क्वेश्चंस ज़्यादा दिए जा रहे हैं आप समझ लीजिएगा पेपर आपके लिए टफ हो सकता है, मैक्सिमम चांसेस हैं टफ हो जाए।
ठीक है बेटा, चलिए choose the correctly matched pair about the crops and the areas they are grown in. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बेटा आप अगर आप लोगों को पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। बाकी आप लोगों को इतना तो मालूम पड़ गया है कि देखिए कि आंसर क्या है, कमेंट बॉक्स में बताइए, उसके बाद मैं आंसर आपको देने वाला हूँ अभी के अभी। ज़्यादा लंबा चौड़ा मैं इसको पोस्टपोन नहीं करेंगे क्योंकि पोस्टपोन करने से क्या होता है कि हम आंसर्स बाद में शायद हो सकता है मैं ना भी दूँ, वीडियो थोड़ा लेट हो जाती है आने में कभी कभार। तो इसका जो आंसर है वो बेटा है सी, कॉफ़ी कर्नाटका। आप लोगों को सही हो तो नीचे हाँ यस बोलिएगा सही था सर मेरा। चलिए बाकी जो क्वेश्चन हैं वो फर्स्ट में तो एम सी क्यूज़ बेस्ड ही हैं, तो हमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए करने की। और इकोनॉमिक्स का पार्ट तो बहुत अच्छा होता है और यहाँ पर भी थोड़ा अच्छा ही पार्ट दिया है, मैं जो भी देखा है यहाँ पर वहाँ तक तो मुझे लगता है कि इकोनॉमिक्स में आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए और शायद पॉलिटिक्स में भी। तीन सब्जेक्ट में आपको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स और जियोग्राफी में थोड़ी बहुत दिक्कत आनी चाहिए क्योंकि मैप को थोड़ा हटा दिया है, रिड्यूस कर दिया है। वहाँ पे दो क्वेश्चन ही मैप के हैं, वैसे पांच क्वेश्चन आते थे जिसमें आपको शायद बहुत से प्लेस का नाम पता होता था तो आप वहाँ से कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर अभी ऐसा नहीं है। तो हो सकता है कि मैप की वजह से आपको ज्योग्राफी डिफिकल्ट लगे, अदरवाइज़ मेरे हिसाब से तीन सब्जेक्ट में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। बाकी, बाकी हिस्ट्री का पोर्शन थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है मे बी। चलिए सेक्शन बी देखिए बेटा, सेक्शन बी में आपको ट्वेंटी टू में, ट्वेंटी टू में से एटीन क्वेश्चन करने थे और जो ये इमेज है आपको दिखाई पड़ रही होगी, ये किसकी है बेटा? जर्मेनिया की। किसकी है ये? जर्मेनिया की। Following image is the personification of Germany commonly associated with the romantic era and the revolution of 1848, identify its name from among the following options. तो जर्मेनिया की है, इसके लिए देखना ज़रूरत है ही नहीं, आप बहुत अच्छे से इससे वाकिफ़ होंगे। Identify the following question is for visually impaired तो कैंडिडेट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर किसके लिए बेटा? जो विजुअली इम्पेयर्ड है, इसका second part William, William one second third वाला जो लिखा हुआ है, ये वाला जो क्वेश्चन है वो उनके लिए है, इसको छोड़ देना है आपको, आगे बढ़ना है। बाकी मेरे हिसाब से तो अभी तक फ़िलहाल मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं आ रही पेपर में देख के। और हिस्ट्री का पेपर या सोशल का पेपर आप लोग मान लीजिए एम सी क्यूज़ करने के बाद बहुत अच्छा हो गया है, आप डीपली, पहली बात तो डीपली पढ़ेंगे और ये चीज़ आपको अभी मालूम नहीं पड़ेगी, लेकिन जब आप किसी भी अच्छे एग्ज़ाम में बैठेंगे लाइक SSC है ना, CPO, C H S L, I, U P S C, इन एग्ज़ाम में जब आप बैठेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि हिस्ट्री का पोर्शन कितना अच्छा था। बाकी इस क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का देखिए, आ, अच्छा यहाँ पर देखिए इस जगह पर बेटा असर्शन और रीजनिंग भी आ रही है, असर्शन और रीजनिंग भी आ रही है यहाँ। तो यहाँ आपको मान सकते हो कि थोड़ा difficult, आ, paper, paper, question paper बने। बाकी मैचिंग है, उसके बाद ये फिर से आपके एम सी क्यूज स्टार्ट हो रहे हैं, सेम चीज़ें हैं।
और काफ़ी ठीक पैटर्न है। ये आपका इकोनॉमिक्स से मुझे एक पैराग्राफ लग रहा है। Read the following data and the D I आ गई आपकी बेटा, है ना। ये डी आई ही बोलते हैं जिसमें एम सी क्यूज़ बन सकते हैं अच्छे खासे और थोड़े डिफ़िकल्ट भी। बाकी सेक्शन सी आप देखिए, सेक्शन सी में एक दो केस केस स्टडी हैं और आप केस स्टडी को पढ़ सकते हैं, ये भी आपकी बुक से ही होती हैं। तो अगर इस बार आपको एक चीज़ तो क्लियर है कि आपको बुक पढ़नी होगी। बाकी मेरे हिसाब से आपको इस पेपर में मैं कुछ बताने लायक है नहीं। अगर इन केस आपको कुछ डाउट लगता है, हाँ चलिए मैप पे आते हैं, मैप थोड़ा पढ़ लेते हैं। मैप वैसे भी आगे चल के मुझे बनाने वाली दिक्कत होती है, मैं पढ़ाता शायद आपको थोड़ा कम ही पढ़ाऊँगा मैप के बारे में अपने चैनल पर, लेकिन जब तक अभी ये पढ़ रहे हैं तब तक हम कर सकते हैं कि ए और बी यहाँ पर क्या है। तो जो ए है ये आपका है यानी कि भाखड़ा नांगल। ऐसे ही इस जगह का नाम जो बेटा है वो क्या है, असम। ठीक, असम। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। आगे जो क्वेश्चंस आ रहे हैं बेटा, ये तो मैप के दो क्वेश्चन ही तो मेरे हिसाब से दो क्वेश्चन वो हो गए हैं। अच्छा पहले पता है यही क्वेश्चन थोड़े बढ़ जाते थे तो कम दिक्कत होती थी, बाकी अब तो कोई प्रॉब्लम है ही है, वो सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ेगी। लास्ट क्वेश्चन जो ज्योग्राफी से था और मेरे हिसाब से यहीं क्वेश्चन ख़त्म हो जाते हैं। पहले ऐसा होता था कि आप लोगों को पूरी बुक पढ़नी पड़ती थी, लेकिन मेरे हिसाब से अब आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा। हाफ ईयरली एग्जाम हो ही जाएंगे नवंबर में, तो आपको जो चैप्टर आ ही रहे हैं उन्हें हटा ही दोगे, उसके बाद जो बचे हैं वो करोगे, तो थोड़ा प्रेशर कम हो जाएगा। बाकी इस पेपर में मुझे इतना ज़्यादा कुछ समझाने को लगा नहीं। अगर आपको लगता है कोई चीज़ छूट रही है या कुछ चीज़ आपको समझनी है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी उस वीडियो, उसकी वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। Thanks for watching my video. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।